नमस्कार, आप देख रहे हैं dtvbharat और मैं हूं आपके साथ ऋतिक सुमन। लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास एक ऐसी पार्टी है जिसके राष्ट्रीय अध्यक्ष CHIRAG PASWAN लगातार एक नई पार्टी को बिहार में मजबूत करने के लिए बिहार में भ्रमण कर रहे हैं। और आपको बता दें, ऐसे में उन्होंने आशीर्वाद यात्रा की थी, लगातार जनसंवाद करते रहते हैं CHIRAG PASWAN, जो कि जमुई से सांसद भी हैं। और ऐसे में अपनी नई पार्टी, क्योंकि उनके पिता स्वर्गीय रामविलास पासवान के निधन होने के बाद पार्टी दो भागों में बटी। एक पार्टी बनी लोक लोजपा रामविलास, जिसके राष्ट्रीय अध्यक्ष CHIRAG PASWAN हैं, तो दूसरी पार्टी बनी राष्ट्रीय लोक जनशक्ति पार्टी, जिसके राष्ट्रीय अध्यक्ष केंद्रीय मंत्री पशुपति पारस हैं, जो कि रामविलास पासवान के भाई हैं और CHIRAG PASWAN के चाचा हैं। अब बात कर लेते हैं यहाँ पर लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास की। लोजपा रामविलास लगातार अपने पार्टी को, अपने संगठन को मजबूत करने के लिए तरह-तरह के अपने काम कर रही है और ऐसे में लगातार जो भी मीडिया प्रभारी हैं, चाहे नए प्रवक्ता हैं, उनको लगातार मनोनीत किया जा रहा है। एक बार फिर से लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास ने आठ नए प्रवक्ताओं को प्रतिनियुक्त किया है, मनोनीत किया है, साथ ही साथ दो मीडिया प्रभारियों को भी नियुक्त किया है, मनोनीत किया है। और इसकी जानकारी लोजपा रामविलास के प्रदेश अध्यक्ष राजू तिवारी ने दी है। जो लेटर सामने इस वक्त आप देख रहे हैं, इसमें राजू तिवारी जो कि लोजपा रामविलास के प्रदेश अध्यक्ष हैं, उनका हस्ताक्षर भी, उनका दस्तखत भी है। और इसमें जिन प्रवक्ताओं को ऐड किया गया है और जिन मीडिया प्रभारियों के नाम ऐड किए गए हैं विथ मोबाइल नंबर, इन तमाम लिस्ट में उनका नाम जारी कर दिया गया है। अब आपको नाम लेकर हम बताते हैं कि आखिर नाम किन किन का मनोनीत किया गया है। आपको बता दें, लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास ने मीडिया सेल की नई सूची जारी की है। नई सूची में प्रदेश अध्यक्ष राजू तिवारी ने आठ प्रवक्ताओं और दो मीडिया प्रभारियों को मनोनीत किया है। आपको बता दें, इसमें राजेश भट्ट, सबसे पहले हम लोग प्रवक्ता की बात करते हैं, राजेश भट्ट को मुख्य प्रवक्ता बनाया गया है। विनीत सिंह प्रवक्ता हैं, जितेंद्र यादव इनको भी प्रवक्ता नियुक्त किया गया है, अनुपम पासवान इन्हें भी लोजपा रामविलास का प्रवक्ता मनोनीत किया गया है, नंद कुमार पासवान को भी पार्टी का प्रवक्ता मनोनीत किया गया है, देवजानी मित्रा और नवल शर्मा को भी पार्टी ने यानी कि लोजपा रामविलास ने अपना प्रवक्ता मनोनीत किया है, लेकिन इसमें मुख्य प्रवक्ता का नाम है राजेश भट्ट का। चलिए बात करते हैं प्रभारियों की। मीडिया प्रभारी की अगर बात करें प्रिंट मीडिया को लेकर तो निशांत मिश्रा और कुंदन पासवान, ये दो नाम हैं जिनके नाम को मनोनीत किया गया है। तो ये नाम की सूची आपने देखी, हमने आपको जानकारी दी कि ये नए लिस्ट जो जारी किया गया है लोजपा रामविलास की ओर से, जो प्रवक्ता और मीडिया प्रभारी की लिस्ट है, जो नाम है वो सामने आ गए हैं, जिसका हस्ताक्षर खुद प्रदेश अध्यक्ष राजू तिवारी ने किया है। अब आपको बता दें, लोजपा रामविलास ये एक ऐसी पार्टी है, जैसा कि हमने पहले भी जानकारी दी, राष्ट्रीय अध्यक्ष CHIRAG PASWAN लगातार अपनी पार्टी को बिहार में मजबूत करने में जुटे हैं। जब भी उनसे ये पूछा जाता है कि क्या वो महागठबंधन करेंगे या क्या वो महागठबंधन में जाएंगे या फिर एनडीए में जाएंगे, ऐसे में उनका कहना है कि आने वाला वक्त यानी जो चुनाव होगा वो गठबंधन के साथ होगा, उस वक्त वो बताएंगे कि वो किस गठबंधन में शामिल होंगे। लेकिन उन्होंने लगातार बिहार में बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के खिलाफ आवाज़ बुलंद की है, लगातार वो उनकी विचारधारा का विरोध करते हैं। CHIRAG PASWAN ने कहा है कि बिहार में बिहार की जो तेरह से चौदह करोड़ की आवाम है वो लगातार त्रस्त हो चुकी है। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार का विजन अब पुराना हो चुका है, ऐसा CHIRAG PASWAN का कहना है। चिराग लगातार जब भी उनको मौका मिलता है वो लगातार बिहार सरकार की कानून व्यवस्था पर भी सवाल खड़े करते हैं और लगातार प्रदेश में लॉ एंड ऑर्डर को लेकर उनका ये बयान रहता है कि बिहार में लॉ एंड ऑर्डर की धज्जियां उड़ाई जा रही हैं, बिहार में शराबबंदी अभियान विफल है। ऐसे में बिहार सरकार के मुख्यमंत्री पर भी लगातार वो हमलावर लगातार रहे हैं। ऐसे में अब उनकी पार्टी भी नए नए एक्सपेरिमेंट्स कर रही है, नए नए जो प्रवक्ता के जो नाम आपने देखे, नए नए नाम हैं जो सामने आए हैं, नए प्रवक्ता और नए मीडिया प्रभारियों का नाम सामने आया, जैसा जानकारी हमने आपको दी। फिलहाल इस खबर में हमें दीजिए इजाजत। अगर आपने हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो उसे सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। धन्यवाद।